आज इस वीडियो में देखेंगे कि हम आय प्रमाण पत्र कैसे बना सकते हैं। आप सभी को पता ही है कि आय प्रमाण पत्र हमारे लिए सबसे ज़रूरी दस्तावेज है। आय प्रमाण पत्र के बिना अब यहाँ पे आपको छात्रवृत्ति हो गई, यहाँ पे जन आधार कार्ड के अंदर एडिटिंग के लिए भी आपके पास आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, या फिर नई पेंशन के लिए आवेदन करने के लिए भी आपके पास आय प्रमाण पत्र होना चाहिए। आज इस वीडियो में यही देखेंगे कि आय प्रमाण पत्र बनाने की क्या प्रोसेस है। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए।
दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये 4 पेज का आय प्रमाण पत्र है। यहाँ पे देख सकते हैं ये 4 पेज का है और यहाँ पे अलग अलग तरीके से जहाँ पर जो काम में हमें चाहिए तो अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। जैसे यहाँ पे जन आधार के अंदर अपडेट करने के लिए फैमिली इनकम, तो उसके लिए हमें 4 पेज का चाहिए। सेम आप स्कॉलरशिप के अंदर भी कई जगह 4 पेज का मांग रहे हैं, अलग अलग स्कीम है, कई 1 पेज का भी मांग रहे हैं। तो 4 पेज वाला आप 4 पेज वाला बना लोगे तो सब जगह काम आ जाएगा। 1 पेज वाला जहाँ मांग रहे हैं आप 4 पेज वाला आय प्रमाण पत्र दे सकते हैं। पेंशन के अंदर भी सेम जन आधार के अंदर जो हम अपडेट करते हैं इनकम, वही तो पेंशन के अंदर ही हो जाती है। तो ये 4 पेज वाला चलेगा पेंशन वाले के लिए। अब देखिए दोस्तों 4 पेज का भरना कैसे है। यहाँ पे दोस्तों PDF आपको डाउनलोड करना है तो मैं डिस्क्रिप्शन पार्ट के अंदर गूगल ड्राइव का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे तो आप ये PDF download कर लेंगे। तो देखते हैं कैसे हमें इसे फिल करना होता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक फ़ोटो आपको लगाना है यहाँ पे, और यहाँ पे आप बता दूँ ये घर के मुखिया जो पैसा कमाते हैं उनका फ़ोटो यहाँ पे लगेगा। जो पैसा कमाते हैं, ठीक है, जो अर्न करते हैं, अर्निंग करते हैं, उनका पैसा यहाँ पे आपको घर के मुखिया होते हैं उनका पैसा आप सॉरी फ़ोटो यहाँ पे आप लगा सकते हैं। ये हो सकता है कई जगह यहाँ पे महिला ही मुखिया होती है तो महिला का ही यहाँ पे आप फोटो लगा सकते हैं। कई जगह कंडीशन बन जाती है जहाँ पे महिला मुखिया होती है, और कई जगह यहाँ पे महिला का ही फोटो लगता है जो पैसे कमाते हैं। और कई जगह यहाँ पे पुरुष, ज़्यादातर पुरुष ही पैसे कमाते हैं, तो पुरुष का यहाँ पे फोटो आपको लगा देना है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे आपको प्रार्थी का नाम और जिसका फ़ोटो यहाँ पे आपने लगाया है उसका नाम यहाँ पे आपको डालना है। इसके बाद में आपको यहाँ पे पिताजी का नाम डाल, फोटो हो यहाँ पे जो मुखिया है, ज़्यादातर तो यहाँ पे पुरुष ही मुखिया होते हैं, और कई जगह यहाँ पे हो जाता है कि महिला ही मुखिया होती है। और फिर जो इनकम सोर्स भी होता है तो जो महिला अर्न करती है वही इनकम सोर्स होता है। तो हो सकता है आप इनकम सोर्स से यदि महिला है तो महिला का यहाँ नाम या और फोटो लगा सकते हैं। यदि पुरुष है तो कोई भी हो सकता है। यहाँ पे आपको नाम फिल करना है, आपको पूरी फिलिंग बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं प्रार्थी के नाम के अंदर नाम फिल करना है जिसका आपने फ़ोटो यहाँ पे डाला है। इसके बाद में उसके पिताजी का नाम यहाँ पे आपको डालना है। यदि कोई यहाँ पे टिक वाला है ऑप्शन तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से चेक मार्क करना है। उसके बाद में निवास स्थान का पूर्ण पता यहाँ पे डालना है, तो उसके अंदर वर्तमान पता डालते हैं। उसके बाद में यदि वर्तमान पता और यहाँ पे स्थायी पता सेम है तो आप वर्तमान पता लिख लीजिए और इसके अंदर यहाँ पे इस तरीके से कॉमे लगा दीजिए या फिर लाइन मार सकते हैं आप सीधे, ठीक है। इसके बाद में आपको नीचे थोड़े थोड़े यहाँ पे देख सकते हैं गाँव का जो है, गाँव के अंदर गाँव शहर का है, यदि वो गाँव का है तो शहर के ऊपर यहाँ पे गलत का निशान कर लेना है, फिर गाँव का नाम यहाँ पे लिख लेना है, फिर तहसील लिख लेनी है, फिर जिला। इसके बाद में आपको जन्म दिनांक यहाँ पे डालनी है, जो मुख्य है उसकी जन्म दिनांक डालनी है। इसके बाद में यहाँ पे जन्म स्थान डालना है उसका और उसकी उम्र डालनी है, जो यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से आप कैलकुलेट कर सकते हैं।
इसके बाद में आपको यहाँ पे जेंडर डालना है। इसके अंदर पुरुष भी हो सकता है, महिला भी हो सकती है। आपको यदि पुरुष है तो पुरुष के अंदर चेक मार्क कर लीजिए, यहाँ पे गलत करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि दोस्तों अभी महिला है इसके अंदर तो महिला के ऊपर चेक मार्क कर लीजिएगा। इसके बाद में वैवाहिक स्थिति, यदि वो विवाहित है तो आप यहाँ पे कर सकते हैं, चेक मार्क पे राइट क्लिक कर सकते हैं, और अविवाहित है तो चेक मार्क पे राइट क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पे आवेदक का जो है धर्म पूछा जा रहा है, हो सकता है किसी का कोई भी धर्म हो, इसका धर्म यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद में यहाँ पे आपको जाति डालनी है। यदि वो जनरल है तो सीधा जनरल लिख लीजिए, जनरल के अंदर उपजाति यहाँ पे आपको डालनी है। जैसे यहाँ पे ओबीसी मान लो, हम ओबीसी में आते हैं तो आपको जाति के अंदर पहले ओबीसी लिखना पड़ेगा। यदि कोई एससी एसटी वाला है तो आपको पहले एससी लिखना पड़ेगा या फिर एसटी लिखना पड़ेगा। उसके बाद में आपको अपनी उपजाति वहाँ पे डालनी है। जैसे एसटी के अंदर कोई भी हो सकता है, यहाँ पे एससी या एसटी के अंदर जैसे मीणा हो गई या भील हो गया है तो वो इस तरीके से आप डाल सकते हैं, ठीक है। जैसे ओबीसी लिखा हमने, लिख दिया यहाँ पे ओबीसी। ओबीसी लिखने के बाद में आपकी जाति यदि जैसे हमारे यहाँ हमारी है तो गोदारा है, तो आप जैसे जो जाति है वो आपकी यहाँ पे इस तरीके से लगेगी। कई लोग कंफ्यूज यहाँ पे होते हैं और जो यहाँ पे जाति यहाँ यहीं लिख देते हैं वो सारी, ये आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद में ये मैं आपको बताता हूँ कि आगे क्या आपको फिल करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, अब आगे पूछा जा रहा है क्या आप राजस्थान के जो है आपका परिवार राजस्थान का मूल निवासी है, तो आपको चेक मार्क पे राइट क्लिक करना ही है। यदि आप नहीं है, इसके लिए एलिजिबल नहीं है, आप यहाँ पे आप राजस्थान के मूल निवासी नहीं है, यदि नो पे क्लिक करते हैं तो ये आय प्रमाण पत्र आपके काम का नहीं है, आय प्रमाण पत्र आप बना ही नहीं सकते राजस्थान का, ठीक है। इसके बाद में यदि क्या आप आय करदाता है, यदि है तो यस कर सकते हैं, नहीं है तो नो कर सकते हैं। यदि यहाँ पे आपको अब दोस्तों यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद में अब पैन कार्ड नंबर, यदि पैन कार्ड है आपके पास तो पैन कार्ड नंबर यहाँ डाल दीजिएगा। इसके बाद में जो यहाँ पे यदि पैन कार्ड नंबर डाल रहे हैं तो आयकर विभाग से कोई रिटर्न आपने किया है तो वो रिटर्न यहाँ पे संलग्न कीजिएगा पीछे साथ में। 10 नंबर होने की दशा में यहाँ पे 10 नंबर आपको लिखना है यदि है तो, ठीक है। इसके बाद में आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि परिवार के सदस्य व उसकी वार्षिक आय, उनकी जो वार्षिक आय है यहाँ पे आपको बतानी है। इसके बाद में जैसे कोई जैसे सदस्य फैमिली चार फैमिली है, मतलब चार सदस्य है उसके अंदर चार लोगों की फैमिली है, तो उसके अंदर क्या होगा, उसके अंदर जैसे यहाँ पे पहला नाम लिख लिया एक सदस्य का, इसके बाद में उस मुखिया का नाम लिख दिया यहाँ पे जो मुखिया है, इसके बाद में उसकी उम्र लिख दी, उसके बाद में उसका मुखिया से संबंध क्या है, स्वयं है तो स्वयं आप लिख लीजिए यहाँ। इसके बाद में आय का सोर्स क्या है, जैसे कृषि है तो आप कृषि लिख लीजिए आय का सोर्स। यदि आय उसकी 1 लाख रुपए है तो आप 1 लाख रुपए वार्षिक लिख लीजिए। इसके बाद में यदि कोई यहाँ पे दूसरे नंबर पे होता है रिलेशन में, दूसरे नंबर पे यदि पत्नी है उसकी तो आपको पत्नी यहाँ पे डालना है और पत्नी की जो है यहाँ पे उसका नाम डालना है। इसके बाद में उसकी उम्र डालनी है, उसका भी यहाँ पे व्यवसाय पूछा जा रहा है, दोनों का सेम ही होगा, कृषि एक का कृषि है तो दूसरे का कृषि आप डाल सकते हैं। इसके बाद जो संबंध है वो आप पत्नी डाल दीजिए। यदि भाई कोई बच्चा है उसके अंदर तो आप बच्चे की डिटेल्स यहाँ फिल कीजिए। इसके बाद में उसकी उम्र यहाँ डालिए। उसके बाद में यहाँ पे जैसे वो उस मुखिया से क्या संबंध है, पुत्र है तो पुत्र डालिए। उसके बाद में यदि उसकी कोई वार्षिक आय नहीं है, फिलहाल जो स्टडी कर रहा है तो उसकी वार्षिक आय नहीं होती है तो आप नील डाल सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पे आपको नीचे की तरफ देख सकते हैं, यहाँ पे आपको अपनी दिनांक है वो फिल करनी है। ये दिनांक फिल करनी नहीं है, यहाँ पे जो आप नोटेरी कराएंगे, जिस वकील से आप नोटेरी करवाएंगे उस वही आपकी जो है यहाँ पे डेट डाल देगा। इसके बाद वो स्थान है वो सारी डाल देगा और यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना है, जो प्रातिका आपने मुखिया की डिटेल्स भरी है उसका सिग्नेचर है। अब दूसरे पेज पे आते हैं, ये कुछ इस तरह का होता है दूसरा पेज। तो ये जो होता है परिष्ठ, यहाँ पे जो है जे नंबर होता है इनका, ठीक है। इसके अंदर दोस्तों क्या आपको फिल करना है सारी चीज़ें बता देता हूँ। इसके अंदर सबसे पहले तो आपको फोटो, अब ऊपर थोड़ा सा और बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे आप फोटो लगवाते हो तो इसके ऊपर आपको नोटेरी फोटो को वेरीफाई करवाना जरूरी है, विथ नोटेरी विथ प्रधानाचार्य, यहाँ पर जो भी आपका जो सरकारी कर्मचारी है उससे आपको वेरीफाई कराना है, विथ नोटेरी विथ प्रधानाचार्य या कोई भी हो सकता है सरकारी नौकर, वो उसका आपको सिग्नेचर करवाना है सरकारी अधिकारी। इसके बाद में यहाँ पर आपको ऐसा कोई नहीं वेरीफाई कराने की जरूरत नहीं है, ओनली नोटेरी यहाँ पे आपको करवानी है, फोटो डालना है मुखिया का और यहाँ पे मुखिया का ही डिटेल्स आपको डालना है। उसके बाद में जो अपनी पति या पत्नी जो भी रिलेशन में आते हैं उसी तरीके से यहाँ डाल सकते हैं। उसके बाद उम्र है, यहाँ पे वर्ष, सारी चीज़ें कुछ इस तरीके से आपको डाल देनी है। यहाँ पे और कुछ भी नहीं भरना है आपको, यहाँ पे राज्य आपको डाल देना, जैसे राजस्थान है वो डाल देना। दूसरा पेज वैसे खाली छूट जाता है यहाँ पे, यदि कोई एप्लीकेबल है इसके तहत तो आप यहाँ पे जो है फिल कर सकते हैं। भूमि है या नेशनल शेयर जो भी यहाँ पे होता है, ये परिवार के अन्य स्रोत है कोई यहाँ पे आमदनी के, तो वो यहाँ पे डाल सकते हैं। फिलहाल इस फैमिली के जो आय प्रमाण पत्र इसके अंदर कोई भी एप्लीकेबल नहीं था, इसलिए ओनली नोटेरी प्लस यहाँ पे सिग्नेचर है प्रार्थी के। उसके बाद में यहाँ पे सत्यापन होगा। अब इसके अंदर क्या है, प्रमाणीकरण, इसके अंदर आपकी नोटेरी होगी और कुछ नहीं होगा। प्रमाणीकरण हो गया और सपताकृत का नाम यहाँ पे आपको डालना, पिता का नाम, ये चीज़ें डाल देनी है आपको, जाति और उम्र उसकी, यहाँ पे निवास स्थान जो यहाँ पे एड्रेस है वो डाल देना। इसके बाद में आपको नोटेरी करवा लेनी है किसी भी वकील से। इसके बाद में जो उत्तरादायी व्यक्तियों के जो है साक्ष्य प्रमाण पत्र है उसके अंदर सिग्नेचर किसके चल सकते हैं, आपके सरपंच के भी सिग्नेचर यहाँ पे चल सकते हैं। इसके बाद में एक अदा गवर्नमेंट ऑफिसर हो गया। इसके बाद में यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा भी है जो उत्तरादायी व्यक्ति होता है उसके अंदर संसद सदस्य हो सकता है, विधानसभा का सदस्य हो सकता है, राज पिता जो अधिकारी होता है वो जो गवर्नमेंट सर्विस के अंदर वो हो सकता है, जिला प्रमुख हो गया, प्रधान हो गया, यहाँ पे प्रधान जिला परिषद सदस्य हो गया, ग्राम सेवक हो सकता है, पटवारी या महापौर नगर, ये सारी चीज़ें हैं। इसके अंदर आपका यहाँ पे जो स्कूल का हेडमास्टर है वो भी यहाँ पे आपकी आय के लिए उत्तरादायी हो सकता है। इसके अंदर सरपंच का भी हो सकता है। इसके बाद में देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे आपको क्या क्या फिल करना है। यहाँ पे आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, ये फिल वही करेंगे जो सिग्नेचर आपके करते हैं। इसके बाद में जैसे यहाँ पे वो सिग्नेचर सरपंच कर रहे हैं तो यहाँ पे आप, मैं ये आपको रिकमेंड करूँगा, यहाँ पे आप ग्राम सेवक के सिग्नेचर करवाइए। यहाँ पे आपको ग्राम सेवक वो अपना खुद का नाम लिखेगा, ग्राम सेवक का ही। उसके बाद में यहाँ पे उसका पुत्र जो भी वो उसका पिताजी का नाम है वो डालेगा। इसके बाद वो निवास कौन सा उसका एड्रेस है वो एड्रेस डालेगा। उसके बाद में वो कौन से विभाग के तहत आता है, उसका पद क्या है, वो चीज़ें डालेगा। उसके बाद में वो आपकी डिटेल्स डालेगा प्रार्थी की, जिसके नाम से यहाँ पे आय प्रमाण पत्र भरा जा रहा है, मुखिया है उसकी डिटेल्स है, प्लस उसके जो पिताजी का नाम हो गया, इसके बाद में उसका यहाँ पे एड्रेस हो गया, इसके बाद में जो आय है उसकी वो खुद ही डालेगा, आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं डालना है, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पे आपको दूसरा गवाह आपको यहाँ पे प्रस्तुत करना है। दूसरे गवाह के अंदर यहाँ पे मैंने फिलहाल जो है प्रिंसिपल से सिग्नेचर करवाए, तो प्रिंसिपल के अंदर वो अपना खुद का नाम लिखेगा यहाँ पे, और यहाँ पे पिताजी का नाम लिखेगा, उसका एड्रेस लिखेगा, उसका विभाग नाम जैसे शिक्षा लिख लिया, शिक्षा विभाग, उसके बाद में उसका क्या जो पद था वो सब प्रधानाचार्य था वो पद डाल दिया। इसके बाद में प्रार्थी की डिटेल्स वो सेम मैंने ऊपर कहा वही, और आय वो उस खुद ने डाल दी। इसके बाद में यहाँ पे सिग्नेचर उसने कर लिया। इसके बाद में यहाँ पे जो है आपका आय प्रमाण पत्र है वो तैयार हो जाता है। आप ये 5 पेज का आय प्रमाण पत्र होता है, स्टेपलर लगा के ये आय प्रमाण पत्र है, आप अपने कामों के लिए यूज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको सब महीने के बाद ही इसको चेंज करवाना पड़ेगा, अपडेट मतलब दूसरा बनवाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है ये आपका सेम ही चल जाएगा हर साल, लेकिन यहाँ पे हर साल आपको ये चेंज करना पड़ेगा। 6 महीनों के भीतर ही आपको चेंज करना पड़ेगा। यदि पुराना प्रस्तुत करते हो कहीं तो ये मान्य नहीं होगा। अब आप देखिए दोस्तों, आप जो जन आधार कार्ड के अंदर है इनकम अपडेट है, इससे कर सकते हैं। यदि छात्रवृत्ति का आप फॉर्म फिल कर रहे हो, छात्रवृत्ति का फॉर्म भी इस आय प्रमाण पत्र के जरिए आप कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और वीडियोज़ के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और इस PDF का लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा और फुल्ली फिल दे दूंगा, लगभग यहाँ पे फुल्ली फिल मतलब उसके अंदर आपको एग्जाम्पल के तहत ही आपका पूरा फिल होगा फॉर्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगेन thank you, जय हिंद, जय भारत।